Hello students, welcome back. आज हम लोग स्टार्ट करेंगे नए टॉपिक से, लेकिन कल का देख लेते हैं एक बार। कल क्या पढ़ाया था? Equations reducible to homogeneous form, right. और इसमें हमने आपको बताया था कि equations dy by dx is equal to a x plus b y plus c upon a one x plus b one y plus c one form की होगी। और इसके लिए स्मॉल एक्स को कैपिटल एक्स से रिप्लेस करेंगे और स्मॉल वाई को कैपिटल वाई, किस तरीके से? एक्स प्लस एच और वाई प्लस के से, जिससे ट्रांसफॉर्म हो जाएगी। फिर रिड्यूस करने के लिए जो कांस्टेंट होगा उसको हम लोग जीरो सपोज कर लेंगे। याद होगा कल के वीडियो में आप देख सकते हैं a x plus b k plus c को जीरो लिया जाएगा और इसके बाद a one h plus b one k plus c one is equal to zero लेंगे, जिससे इक्वेशन हमारी होमोजीनियस में रिप्लेस हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। अब यहाँ पर कैपिटल वाई को we x put करेंगे क्योंकि ये हमारी इक्वेशन अब होमोजीनियस हो गई है। तो आज देखते हैं इसके आगे एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल नंबर फोर है। इससे पहले आपने तीन एग्जाम्पल किए, दो आपने किए थे वेरिएबल सेपरेबल के, एक आपने किया था होमोजीनियस का, और ये है Reducible to Homogeneous form का। तो इसमें क्वेश्चन है two x plus y minus three d y, x plus two y minus three d x. ये वेरिएबल सेपरेबल हो नहीं सकता क्योंकि यहाँ पर देखिए ये कांस्टेंट है, तो इसकी पहचान ही यही है कि ये लीनियर फॉर्म में होगा। यहाँ पर expression two x plus y minus three, x plus two y minus three linear है। तो सबसे पहले आप इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे d y by d x equal to x plus two y minus three upon two x plus y minus three, यानी d y by d x के फॉर्म में लिख लेंगे यहाँ पर आप, ठीक। अब एक चीज नोटिस करिए, कल हमने आपको बताया था कि दो केस होते हैं, कौन कौन से? एक में a upon a one not equal to b upon b one होता है, और एक केस में आपका ए अपॉन, दूसरा केस अगर देखा जाए a one equal to b upon b one के फॉर्म का हो जाएगा, ठीक है। तो पहले केस वन का प्रॉब्लम है, ये देखिए कैसे, इसमें अगर ए देखें तो कितनी वैल्यू है, ए की वैल्यू है वन और बी की वैल्यू आ रही है आपकी टू। तो यहाँ पर देखा जाए तो वन और यहाँ पर ए वन की वैल्यू पहले ले लीजिए तो ए अपॉन टू और बी वन जो है आप या बी कह सकते हैं, बी, बी की वैल्यू टू और बी वन की वैल्यू जो है आपकी वन है, तो ये दोनों इक्वल नहीं है। तो ये आप कैसे करेंगे solve? Therefore by putting small x को पुट करेंगे कैपिटल एक्स प्लस एच और स्मॉल वाई को पुट करेंगे कैपिटल वाई प्लस के, जैसे कल मेथड ने बताया था। तो ये इक्वेशन क्या हो जाएगी आपकी, और small d y by d x किसमें चेंज हो जाएगा, कल के वीडियो में देखिए बताया है आपको हमने कि वो capital D y by d x में चेंज हो जाएगा, क्योंकि डी एक्स निकालेंगे तो capital D x small d y का कैपिटल डी वाई हो जाएगा, और स्मॉल एक्स की जगह आप capital X plus h, small y की जगह capital Y plus k minus three अपनी जगह रहेगा, और डिनोमिनेटर में भी इसी तरीके से सब्स्टिट्यूट कर देंगे, ठीक।
अब क्या होगा, जो x और y के हैं, जैसे ये x का टर्म है और ये 2y है, एक साथ लिख लेंगे x plus two Y, और कांस्टेंट जो कि h plus two k minus three वो एक ब्रैकेट में लिख लेंगे, ठीक, ये ध्यान रखेंगे, ये एक प्रोसीजर है कि मेथड है, इसी तरीके से सारी प्रॉब्लम सॉल्व करनी है। डिनोमिनेटर में भी यही करेंगे, टू एक्स और वाई को एक साथ कर लेंगे, टू एक्स प्लस वाई और two h plus k minus three एक ब्रैकेट में कर लेंगे। वेरिएबल एक प्लेस में रहेंगे आपके पास, या एक ब्रैकेट में भी कर सकते हैं आप वेरिएबल्स को, और कांस्टेंट अलग अलग ब्रैकेट में कर दिया। जहां तक dy by D x की बात थी, अभी हमने आपको बताया कि कैपिटल में जो है y हो जाएगा और कैपिटल में x, तो dy by D x के फॉर्म में लिख लेंगे। ये आपकी इक्वेशन आ गई। अभी ये Homogeneous नहीं है, लेकिन यहाँ पर हम ये लिखेंगे कि h के कुछ इस तरह के लिए जाएं, यानी कि we choose h and k such that कि ये जीरो हो जाए न्यूमरेटर में और ये भी जीरो हो जाए डिनोमिनेटर में, यानी कांस्टेंट का जो ब्रैकेट है हमारे पास उसको जीरो पुट कर देंगे। ठीक, अजम्पशन है, लेकिन उस अजम्पशन से हमारी एच के की वैल्यू आएंगी। तो ये इक्वेशन जीरो हो गई और डिनोमिनेटर की जीरो हो गई, दोनों को सॉल्व किया तो h is equal to one और k equal to one, दो वैल्यूज आ जाएंगी। ये तो साइमल्टेनियस इक्वेशन है, आप सॉल्व कर लेंगे, सिक्स सेवन्थ में पढ़ाया जाता है, ये कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्या है कि ये दोनों जीरो हो गए, ये भी इक्वल टू जीरो हो गया और ये भी आपका इक्वल टू जीरो हो गया अंडर the assumption. तो अब जो नई इक्वेशन होगी वो dy by D x, जो कि कैपिटल में वेरिएबल है, capital X plus two y upon two x plus y, इस फॉर्म में आ जाएगी। तो जो ये इक्वेशन आपको इस समय दिख रही है, यानी अगर इसको इक्वेशन नंबर टू कहते हैं, इसको इक्वेशन नंबर वन, तो इक्वेशन नंबर टू आपकी Homogeneous इक्वेशन है, जो इससे पहले के वीडियोस में हमने समझाया है आपको। अब इस तरह की इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, याद होगा कि हम लोग पुट करते थे y equal to V x, तो यहाँ पर स्मॉल y तो है नहीं, या कैपिटल Y है, तो capital Y is equal to V x, यानी यहाँ ये भी आपका कैपिटल की जगह रखा जाएगा और स्मॉल x की जगह कैपिटल X रख लेंगे, तो y equal to V x हो जाएगा। अब इसे डिफरेंशिएट करेंगे, पहले ही बता चुके हैं हम आपको यहाँ पर कि जब इसे डिफरेंशिएट करेंगे तो कैपिटल में ये है और ये कैपिटल में x रहेगा, ठीक, कैपिटल X के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हैं तो स्मॉल v और x का वन हो जाएगा, फिर आप x लिख लेंगे और d small v upon ये आपका dx आ जाएगा, राइट, ये dx लिखा हुआ है। और ये dy by D x जो कैपिटल में निकाला है वो यहाँ पर आप इक्वेशन टू के लेफ्ट में इसकी वैल्यू पुट कर देंगे, v plus x dv by d x, और यहाँ पर जो y है उसको भी रिप्लेस करेंगे किससे, vx से, यानी अब हमारा y जो कैपिटल Y है वो ट्रांसफॉर्म हो जाएगा किसमें, v में, कैपिटल Y नहीं रहेगा इसमें, पूरी इक्वेशन जो Differential इक्वेशन है वो कैपिटल X और स्मॉल v में रहेगी, और उसमें सॉल्व करने के बाद फिर आपको कैपिटल X और Y का रिलेशन यानी कि small v is equal to capital Y by capital X से रिप्लेस करना होगा। तो चलते हैं देखिए नेक्स्ट में।
यहाँ पर देखिए वही लिखा है small v plus x dv by d x और y की जगह पर क्या रख दिया गया है? We x ठीक है, ये y की जगह we x किया। तो कैपिटल X न्यूमिनेटर से और कैपिटल X डिनोमिनेटर से कॉमन लेकर के हम कैंसिल कर देंगे। इसीलिए यहाँ पर देखिए कैंसिल हो गया तो one plus two v upon two plus v आ जाएगा, राइट। अब ये v को हम यहाँ राइट में ले जा रहे हैं, ठीक। तो यहाँ क्या बचेगा लेफ्ट में आपके पास x dv by d x equal to one plus two v upon two plus v minus v. ये जब v आएगा तो इधर क्या हो जाएगा, माइनस we हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ एलसीएम ले लीजिए, two plus v as LCM, ये इससे मल्टीप्लाई होगा one plus two v minus two v minus v square, right. ये two v two v cancel हो जाएगा, one minus v square upon two plus v. अब ये फर्दर जो भी हम कर रहे हैं सिंप्लीफिकेशन है, क्योंकि अब हमें इक्वेशन को वेरिएबल सेपरेबल में ले जाना है। सबसे पहले आपने रिड्यूस किया Homogeneous form में, और जब y equal to v x substitute कर दिया तो उसके बाद उसको ट्रांसफॉर्म करना है वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में। और वेरिएबल सेपरेबल में भी वेरिएबल यहाँ स्मॉल v और कैपिटल X है, तो कैपिटल X के टर्म्स को एक तरफ dx के साथ और स्मॉल v के टर्म्स को dv के साथ, so that we can integrate properly, यानी अच्छे से हम इंटीग्रेट कर पाएंगे। अब यहाँ dx अपॉन x, <clears throat> ये देखिए ये dx और x एक साथ कर लिया, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके ये क्रॉस मल्टीप्लाई होकर इधर चला जाएगा आपका, ये कितना हो जाएगा two plus v upon one minus v, one minus v denominator में आएगा, ये कर सकते हैं, कोई बहुत टफ नहीं है। तो dx upon x two plus v upon one minus v square dv। इसके बाद यहां पर क्या किया गया है, टू प्लस यहां पर फैक्टर किए, यानी पार्शियल फ्रैक्शन बल्कि फैक्टर नहीं, डिनोमिनेटर के फैक्टर करके पार्शियल फ्रैक्शन, ये एक बार हम बता याद दिला दें आपको। जैसे कि टू प्लस we लिखा है, ये ट्वेल्थ क्लास के इंटीग्रेशन में है, वन माइनस we square, तो इसके लिए अगर देखें तो पहले तो आपको फैक्टर करने ही होंगे, टू प्लस we है ये आपका, ठीक, upon one plus v, one plus v और वन माइनस we. इसके बाद क्या करते हैं, आपको याद होगा a upon one plus v plus b upon one minus v, ये करते हैं। और इसके बाद जब आप इससे सपोज करिए पूरा ही सॉल्व कर दे रहे हैं, वन प्लस we और वन माइनस we लेंगे यहाँ पर, ये एलसीएम, ये ट्वेल्थ क्लास का पार्शियल फ्रैक्शन है, और यहाँ ए मल्टीप्लाई होगा तो one minus v plus b one plus v बन जाएगा आपका, ठीक। अब यहाँ पर डिनोमिनेटर तो वही रहेगा, वन प्लस we और वन माइनस we. यहाँ पर अगर आप v common लेते हैं और कांस्टेंट, तो v कॉमन लेने पर आपके पास यहां से आएगा माइनस ए और यहां से आएगा b, तो इसको लिख सकते हैं b माइनस ए, और अगर कांस्टेंट की बात करें तो a प्लस बी लिख लेंगे, ठीक है? अब अगर देखा जाए जिसको आपने पार्शियल किया है तो कांस्टेंट की वैल्यू कितनी है? कांस्टेंट यानी कि a plus b a plus b की वैल्यू जो आ रही है वो आपके पास, अगर यहाँ देखा जाए तो a plus B की वैल्यू टू है और b माइनस ए की वैल्यू आपके पास वन है, क्योंकि v का कोफिशिएंट वन है। अगर ये ऐड कर देंगे आप तो कितना हो जाएगा यहाँ पर? Two b is equal to three तो b की वैल्यू कितनी आ जाएगी? B की वैल्यू आ जाएगी थ्री बाई टू। तो देखिए ये आ रहा है three by two, one upon one minus b, यहाँ थ्री बाई टू पुट करेंगे, ये पार्शियल आपका जो है ब्रेक हो रहा है। और ए की वैल्यू कितनी आएगी? अगर आप यहाँ पर थ्री बाई टू पुट करते हैं बी की वैल्यू, तो बी की वैल्यू रखने पर आपके पास जो ए आएगा, इसको इस साइड लाइए, बी माइनस वन, तो ये हो जाएगा three by two minus one which gives you one by two. यहाँ पर वैल्यू वन बाई टू आ जाएगी। तो ये हो जाएगा one upon two one plus b, one upon two one plus b और three upon two one minus b d b by partial fraction. पूरा पार्शियल फ्रैक्शन हमने क्लियर कर दिया। वैसे आप ट्वेल्थ क्लास के पार्शियल फ्रैक्शंस को रिवाइज कर लीजिए, जिससे आसानी से इंटीग्रेशन कर पाए। अब क्या होगा, देखिए ये अलग अलग हो गया, इंटीग्रेबल फॉर्म में आ गया। अब इंटीग्रेट कर दीजिए तो dx upon x का log x हो जाएगा, log c यानी कांस्टेंट, चाहे लेफ्ट में अप्लाई करें या राइट में करें, यहाँ लेफ्ट में किया गया है log c। और ये वन अपॉन टू क्या हो जाएगा, ये one upon one plus v का इंटीग्रेशन क्या होता है, log वन प्लस we. यहाँ पर लिख दे रहे हैं फॉर्मूला आपका one upon x plus a. Integration revise कर लें अगर अच्छे से सारे न्यूमेरिकल करने हैं, ठीक। ये आपका इंटीग्रेशन का फार्मूला है log x plus a, याद करके रखिए, integral one upon x plus a d x log x plus a होता है, ठीक। तो ये हो जाएगा log x plus log c one upon two log one plus v minus three by two log one minus v, क्योंकि यहाँ पर v के साथ माइनस है इसलिए यहाँ माइनस साइन आएगा। यानी एक फार्मूला अगर और लिखें तो वन अपॉन अगर a minus x d x है तो इसको हम लिख सकते हैं इंटीग्रल के बाद, जो कि फार्मूला है a minus x, ठीक, minus log a minus x आ जाएगा आपका। अब यहाँ क्या होगा, इंटीग्रल हो गया आपका। अब थोड़ा सा मैनेज करेंगे हम लोग, टू लॉग सी, जैसे कि टू ये एलसीएम ले करके इस साइड भेज दिया, log m plus log n पढ़ा होगा, log m plus log n tenth class में लॉग एम एन होता है, ठीक है। तो लॉग एम एन की वजह से ये लॉग सी एक्स बन जाएगा, ये ये एम की तरह बिहेव करेगा, ये एन की तरह करेगा। और फिर यहाँ से टू एलसीएम में चला गया, इस थ्री को पावर में लगा दीजिए तो लॉग वन माइनस we, यहाँ का जो सिंप्लीफिकेशन आएगा अगले स्टेप का वो क्या हो जाएगा, log one plus v minus log one minus v की पावर थ्री हो जाएगा। और ये log m minus log n upon में चला जाएगा। तो देखिए यहाँ पर है ये log one plus v upon one minus v cube. ये सिंप्लीफिकेशन है सब टेंथ क्लास के, ट्वेल्थ क्लास के, बस वही अप्लाई करना है आपको। इसके बाद यहाँ पर ये टू पावर को यहाँ इंपोज कर दीजिए, सी एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, लॉग का एंटी लॉग लेंगे, रिमूव हो जाएगा। तो अल्टीमेटली जो वैल्यू आने वाली है वो सी एक्स स्क्वायर, देखिए C C square x square, क्योंकि ब्रैकेट पे लगेगा यहाँ पर, और लॉग हट जाएगा one plus v upon one minus v cube. तो I think इतना समझ में आ गया होगा कि इंटीग्रेशन कैसे करेंगे। फिर थोड़ा सा टेंथ क्लास का सिंप्लीफिकेशन है, वो सिंप्लीफाई कर लेंगे, इससे कि हमारा लॉग रिमूव हो जाएगा। अब हमारे पास क्या है, स्मॉल we हटाना है हमको और कैपिटल एक्स भी हटाना होगा, यानी एलिमिनेट करना होगा। जो भी आंसर आपका आएगा वो स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई में होगा या कोई कांस्टेंट भी हो सकता है उसमें, ठीक। तो देखिए यहाँ पर स्मॉल we की वैल्यू पुट करेंगे पहले, फिर हम कैपिटल एक्स को रिप्लेस करेंगे और कैपिटल वाई को रिप्लेस करेंगे, दोनों को। तो स्मॉल we की वैल्यू यहाँ लिखी हुई है, देखिए ये पीछे जो हम लोगों ने यूज किया था, small v is equal to capital Y by x, तो यहाँ सब्सटीट्यूट कर देंगे और इसका सिंप्लीफिकेशन कर लेंगे एलसीएम लेने के बाद। जब यहाँ करेंगे तो सी स्क्वायर या एलसीएम लेंगे तो ये एक्स प्लस वाई बन जाएगा और ये एक्स माइनस वाई का क्यूब आएगा और ये इससे कैंसिल कर देगा, एक्स पूरा यहाँ पर एलिमिनेट हो जाएगा एक्स क्यूब। अब हमारे पास इक्वेशन कैपिटल एक्स में है और कैपिटल वाई में है और यहाँ पर सी स्क्वायर है। कैपिटल एक्स को रिप्लेस करने के लिए कल फार्मूला बताया था, देख लीजिए लिखा है, कैपिटल एक्स की वैल्यू है स्मॉल एक्स माइनस एच और एच की वैल्यू पीछे आप निकाल चुके हैं वन और के की वैल्यू भी आपने वन ही निकाली है। कैपिटल वाई को रिप्लेस करेंगे वाई माइनस के से, यानी कि वाई माइनस वन। तो अल्टीमेटली कैपिटल एक्स की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देंगे, कैपिटल वाई की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देंगे और यहाँ पर फिर एक सिंप्लीफिकेशन करेंगे, ये जो कि लिखा हुआ है यहाँ पर आपका, ये देखिए इस जगह पर, ये ही आपका सोल्यूशन हो जाएगा स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई और कांस्टेंट को कंटेन करते हुए। तो c plus y minus two equal to c square x minus y whole cube which is required solution. तो I think ये पूरा समझ में आ गया होगा कि सबसे पहले क्या करना है, dy by D x के फॉर्म में लिखना है, फिर स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई को कैपिटल एक्स कैपिटल वाई से कैसे रिप्लेस करना है, ये प्रोसीजर आपको देखना होगा। एक से दो बार वीडियो देखेंगे बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा। और इसके बाद जो कांस्टेंट होगा उसको जीरो ले लेंगे, पूरे लीनियर फॉर्म को जो एच के कंटेन करेगा एच के की वैल्यू निकालेंगे, फिर ये Homogeneous form में आएगा तो y equal to v x रख के पूरा प्रोसीड कर लेंगे इसे, और इंटीग्रेशन के बाद वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देंगे तो आपका ये सोल्यूशन यानी कि ये आंसर आ जाएगा। ठीक, आइए नेक्स्ट देखते हैं।
अब देखिए आज केस टू है ये, एक और। कल जो बताया था उसमें क्या था, a upon A one not equal to b upon b one, जिसका एग्जाम्पल हमने ये भी किया। अब ये केस टू में क्या है कि a upon A one equal to b upon b one हो जाए और ये m के इक्वल है। जैसे हमने एग्जांपल देखिए लिखा हुआ है समझाने के लिए, अगर देखिए यहाँ पर ये d y by d x, ठीक, इसको क्या लिख सकते हैं आप, x plus y plus one, right, ये न्यूमरेटर हो गया। और डिनोमिनेटर में क्या आएगा आपके पास, two x plus two y plus three, ठीक। अब अगर इसको देखें तो क्या लिख सकते हैं आप, x plus y plus one, ठीक, ब्रैकेट लगा दे रहे हैं थोड़ा समझाने के लिए, टू कॉमन लिया और यहाँ पर आपके पास हो गया x plus y plus three, right. तो देखिए x plus y, x plus y same हो गया। ये न्यूमरेटर में भी हो सकता है और डिनोमिनेटर में भी हो सकता है। क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि अगर यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दें तो इसका कोफिशिएंट है वन, यानी x का, जिसे a कहते हैं शुरू से हम लोग, और इसको a1 कहते हैं, तो वन अपॉन टू हो गया। B की वैल्यू यहाँ पर कितनी है वन, और b1 की वैल्यू कितनी है टू, तो वन अपॉन टू, यानी one upon two is equal to one upon two. कभी ऐसा भी हो सकता था कि टू अपॉन फोर आ जाए तो कैंसिल कर देंगे, तब भी वन अपॉन टू बन जाएगा आपका कुछ प्रॉब्लम्स में। तो अल्टीमेटली होना क्या है कि कॉमन आने के बाद कुछ इस तरह का बन जाएगा, then differential equation becomes of the form m common आ जाएगा आपके पास। जैसे ए वन एक्स, यहाँ ए नहीं होना चाहिए, थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक लग रही है, तो a x plus b y plus c और a one x plus b one y plus c one. M constant ये न्यूमरेटर में भी हो सकता है और ये डिनोमिनेटर में भी हो सकता है। तो एडवांटेज क्या मिलेगा आपको, ये चीज यहाँ ए एक्स था लेकिन ये रेशियो बराबर होने की वजह से आपका ये कॉमन जब ले लेंगे तो आपस में इक्वल हो जाएंगे, तब ये ए वन बी वन सब इक्वल होना। देखिए यहाँ पर जैसे ये है टू कॉमन ले लिया, तो अब अगर इसका कोफिशिएंट देखें एक्स का ये और ये एक्स, तो दोनों सेम है, यहाँ पर भी ये सेम है, इसीलिए यहाँ पर इसको क्या कर दिया गया है, ये पहले तो लग रहा था कि मिस्टेक है, लेकिन इसमें लिखा गया है A one X one. Actually A यहाँ पर क्या बन जा रहा है, ए वन की तरह, आफ्टर टेकिंग कॉमन, अगर हम कॉमन ले लेते हैं तब यहाँ का कोफिशिएंट यानी ये और ये आपस में क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे, राइट। तो I think समझ में आ गया होगा। अब जब कॉमन हो जाएगा तो ये जो a one x plus b one y है, जैसे कि यहाँ पर x plus Y है या x plus Y यहाँ लिखा हुआ है, इसको आप एक सिंगल वेरिएबल ले लेंगे, सिंगल वेरिएबल, जैसे कि हमने यहाँ v लिया हुआ है। Solve such equation, to solve to solve such a differential equation put v equal to a1x plus B one y यानी जो ब्रैकेट के अंदर होगा आफ्टर टेकिंग कॉमन उसको आप सिंगल वेरिएबल we put कर देंगे to get rid of y कहने का मतलब है कि y को v में ट्रांसफॉर्म करने के लिए। अब यहाँ पर क्या करेंगे आप dv by D x निकालेंगे। अगर आप देखिए यहाँ से dv by d x calculate करिए तो dv by D x कितना आ जाएगा आपके पास, ये ये हो जाएगा a one, x का तो वन हो जाएगा और ये वैल्यू आएगी b वन और यहाँ पर d y by d x, right. अब इस dy by D x की वैल्यू यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर देंगे, किसके टर्म्स में, dv upon D x के टर्म्स में, और जो v है वो यहाँ रिप्लेस कर लेगा किसको, a one x plus b one y को। तो अब जब ट्रांसफॉर्म हो जाएगी हमारी इक्वेशन तो उसमें केवल रहेगा v और x, y नहीं होगा। हाँ y लास्ट में आएगा after the simplification, after the integration. तो देखते हैं कि एग्जाम्पल में कि किस तरीके से y वापस आएगा, ठीक है। तो देखिए ये प्रॉब्लम है, example number five, solve two x plus y plus one d x, four x plus two y minus one d y is equal to zero. पहले d y by d x लिखा। अच्छा पहचान तो आप जाएंगे ही कि रिड्यूसिबल की फॉर्म है, कैसे पहचानेंगे, ये कांस्टेंट से पहचानेंगे, a x plus b y plus c, वही a one x plus b one y plus c one. जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतनी जल्दी आप किसी भी प्रॉब्लम को कैश कर पाएंगे कि ये किस मेथड से सॉल्व की जा सकती है, ठीक। तो अभी इसमें रेशियो चेक करेंगे पहले। We have dy by dx is equal to this a upon a1। A की वैल्यू यहाँ कितनी है अगर देखा जाए, ये है टू, और a1 की कितनी वैल्यू है फोर। इसी तरह b की वैल्यू कितनी है वन, b1 की वैल्यू कितनी है टू। तो क्या रेशियो बराबर है? हाँ बराबर है, क्योंकि ये वन हो जाएगा, ये कट करके टू हो जाएगा, one upon two, one upon two हो जाएगा। तो अभी यहाँ हम कॉमन ले सकते हैं। यहाँ देखिए अगर इसको देखा जाए तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं कि minus two x plus y plus one upon जो भी आ रहा है कॉमन, चाहे डिनोमिनेटर में आए चाहे न्यूमिनेटर में आए, टू कॉमन लेने के बाद two x plus y minus one हो जाएगा आपका ये, ठीक। अब देखिए two x plus y numerator में भी है और डिनोमिनेटर, इसी को हम लोग जो पुट करेंगे वो v के इक्वल। तो देखिए let two x plus y is equal to v। अब इसको डिफरेंशिएट कर दिया तो यहाँ x के रिस्पेक्ट में टू हो जाएगा, ये dy by D x हो जाएगा, ये dv by D x। तो dy by dx की वैल्यू कितनी हो गई, dv by dx minus two. तो देखिए यहां पर हमने dy by dx को रिप्लेस कर दिया किससे, dv by dx minus two से। और फिर राइट में क्या हुआ, two x plus v plus one, तो माइनस तो लगा ही हुआ है, v plus one upon में यहाँ क्या टू टाइम्स, देखिए two times v minus one हो जाएगा।
ठीक, ये वैल्यू आ जाएगी। अब क्या करना है, अब यहाँ तक तो आपने सब्स्टिट्यूट कर दिया, अब इसे वेरिएबल सेपरेबल के फॉर्म में लाना है, यानी जो x के फंक्शंस हैं वो dx के साथ और जो v के हैं उनको dv के साथ एडजस्ट करना होगा। कैसे करते हैं, एलसीएम वगैरह लेकर के, जैसे कि देखो ये टू आपने वापस इधर भेज दिया राइट साइड में, तो प्लस टू हो गया, minus v plus one two v हुआ, फिर आपने एलसीएम लिया टू we minus, ये सब सिंप्लीफिकेशन है, एल्जेब्रिक सिंप्लीफिकेशन। केयरफुली करेंगे, अगर इसमें कहीं माइनस प्लस की मिस्टेक हो गई तो फिर नीचे आपका इंटीग्रेशन नहीं हो पाएगा, टफ हो जाएगा, फिर आपको छोड़ना ही पड़ेगा। और अगर बीच में केयरफुल रहेंगे तो आसानी से इंटीग्रेबल हो जाएगा ये आपका, ठीक है। तो देखिए इसमें ध्यान से, यहाँ पर टू we minus one और ये थ्री we minus three बनेगा, क्योंकि यहाँ पर आपके पास हो जाएगा four v minus two minus v minus one, ये एलसीएम वगैरह आप ले लेंगे यहाँ पर और इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। और थ्री we minus one, अब यहाँ वेरिएबल सेपरेबल, देखिए dx है और x का कोई भी फंक्शन नहीं है लेकिन थ्री है, तो थ्री और dx एक साथ कर लिया क्योंकि कांस्टेंट है वो, अपॉन में रखने से अच्छा ये मल्टीप्लाई कर दिया। अब थ्री डी एक्स हो गया। V का क्या है कि v के फंक्शन है हमारे पास v minus one upon two v minus one, तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया तो two v minus one upon v minus one d v बन गया, ठीक। अब इंटीग्रेट करने के लिए ये आपने पढ़ा होगा, जब न्यूमरेटर की पावर और डिनोमिनेटर की पावर सेम होती है तो हम यहाँ पर रिड्यूस करते हैं पावर को, या तो डिवाइड करते हैं और ये एडजस्ट करते हैं। नीचे v minus one है तो यहाँ v minus one set किया गया है, कैसे सेट किया गया हम बता देते हैं, देखिए ध्यान से। यहाँ है two v minus one, two v minus one है ये, और अपॉन में v minus one. अब अगर आपको v minus one यहाँ डेवलप करना है तो आपने किया टू, इसको थोड़ी देर के लिए v minus one मान लीजिए ऊपर, ठीक है। अब मल्टीप्लाई करके चेक करो आप, तो टू we minus two आ जाएगा और आपके पास तो यहाँ पर माइनस वन था, तो आप यहाँ एक जोड़ दीजिए यानी प्लस वन कर दीजिए, ठीक है, और अपॉन तो वही रहेगा v minus. अब फायदा क्या हुआ देखिए, two v minus one, two v minus two plus one, अब वो माइनस टू और प्लस वन मिलके माइनस वन दे देंगे। अब ये जो two v minus one plus one लिखा है, v minus one से डिवाइड कर दीजिए आप, इस ब्रैकेट से इसको करिए, इससे इसको करिए। ये जो बहुत छोटी सी क्लास में पढ़ते थे, a plus b upon c को क्या लिख सकते हो आप, a upon c plus b upon c, दोनों c यानी डिनोमिनेटर को अलग अलग कर दिया तो v minus one divide होकर के टू प्रोवाइड कर देगा आपको और one upon v minus one आ जाएगा। अब देखिए इंटीग्रेबल फॉर्म में आ गया, अब इसको हम आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हैं। मेन ये जो सिंप्लीफिकेशन है एल्जेब्रिक, इस पे ध्यान देना होगा। अगर ये कर लेते हैं, ये भी ट्वेल्थ क्लास का है, इंटीग्रेशन भी ट्वेल्थ क्लास का है, तो जो भी प्रॉब्लम थोड़ी बहुत आएँगी नीचे आएँगी, लेकिन वजह क्या होगी, ट्वेल्थ क्लास की मैथमेटिक्स। अगर आपने रिवाइज कर रखा है, फ्रिक्वेंट इंटीग्रेशन कर सकते हैं, तो तुरंत तुरंत लग जाएँगे आपके ये। तो two plus one upon v minus one d v. अब इंटीग्रेट करिए तो देखिए लिखा है integrating we get three d x का क्या हो जाएगा, three x plus c, constant left में लगाइए राइट में नो मैटर। अब यहाँ पर टू dv तो हो जाएगा टू we, क्योंकि v के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन चलेगा, और लॉग v minus one, अभी हमने आपको बताया था फार्मूला वही लगा हुआ है, ठीक, लॉग v minus one, क्योंकि v positive है तो ये पॉजिटिव मेंटेन रहेगा लॉग में, अगर v minus में होता तो यहाँ पर माइनस डेवलप हो जाता, ठीक है, अगर ये यहाँ पर होता वन माइनस we तो ये होता minus log one minus v, ये ध्यान रखना है इंटीग्रेशन में आपको। अब क्या हुआ, थ्री एक्स प्लस सी, अब v की वैल्यू रखिए, v क्या था आपका, देखिए v आपने यहाँ सपोज किया था टू एक्स प्लस वाई, जो भी हम सपोजिशन करते हैं प्रॉब्लम में, एक्सिलरी फंक्शन इसे कहते हैं, सहायक, जिनको हमने बीच में लिया होता है, उन्हें लास्ट में आकर के रिप्लेस करना पड़ता है ओरिजिनल वेरिएबल से। ओरिजिनल वेरिएबल क्या है यहाँ पर, एक्स और वाई, तो आंसर जो आएगा वो एक्स वाई और सी में आएगा। कोई भी इंटरमीडिएट फंक्शन जो आप लेंगे उसको आपको रिमूव करना ही है, एलिमिनेट करना ही है उस फंक्शन से, ठीक, रिप्लेस करना है। तो two, two x plus y log ये v की वैल्यू फिर वही देखिए two x plus y minus one कर दिया। अब यहाँ पर थोड़ा सिंप्लीफिकेशन किया तो x plus, आ, कितना आ रहा है, टू वाई, क्यों, क्योंकि ये फोर एक्स हो जाएगा देखिए यहाँ पर ना, और ये आपका टू वाई हो जाएगा और थ्री एक्स सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो अल्टीमेटली एक्स बचेगा, ये वाई हो जाएगा और log two x plus y और सी अपनी जगह बना रहेगा। जो लेफ्ट में था उसको यहाँ पर राइट में लिख दिया गया, विच इज रिक्वायर्ड सोल्यूशन। तो I think ये केस भी समझ में आ गया होगा जब a upon a one equal to b upon b one होता है, ठीक। तो एक से दो बार वीडियो देखिए, खूब समझिए और कम से कम चार चार पांच पांच प्रॉब्लम्स इस पर सॉल्व करिए। तो देखिए नेक्स्ट में आते हैं हम लोग, ये हमने एक्सरसाइज दी है इसमें, ये एज ए होमवर्क रहेगी आपकी, इसको सॉल्व करिए और नेक्स्ट लेक्चर में जो प्रॉब्लम्स ना सॉल्व हो वो हमसे पूछिए। तो जैसे इसमें देखा जाए, थोड़ा सा हिंट देते हैं, इसमें शायद देखिए ये आपका है a upon a one, b upon b one बराबर नहीं आ रहा है, तो ये वाला केस हो, ये वाला केस हो आपका, या ये केस हो, मुझे लगता है यहाँ सिक्स अपॉन टू है या टू अपॉन नाइन है, ये भी चारों केस, ये केस वन में जा रहे हैं। ये प्रॉब्लम जो है वो हमें लग रहा है, ये करके देखिएगा, ये केस वन है, केस वन यानी कि a upon a one not equal to b upon b one, जो हम लोगों ने एग्जाम्पल नंबर फोर किया था आज, वो वाला होगा। अभी जो एग्जाम्पल फाइव किया था उसमें रेशियो बराबर होता है, इसमें देखिए करके <clears throat> इसका जो ए है और ए वन, जैसे d y by d x लिखेंगे तो ए आपका वन हो जाएगा, क्योंकि एक्स डिनोमिनेटर में चला जाएगा ना, यहाँ करके देख लीजिए एक बार, d y by d x, d y by d x कितना हो रहा है, एक्स तो डिनोमिनेटर में आया तो ये हो गया x plus y plus one, ठीक है, और यहाँ पर आपके पास हो रहा है ये two x plus two y plus three हो जाएगा, one upon two, one upon two साफ साफ दिखाई दे रहा है इसमें, टू कॉमन ले लेंगे तो जो हमें we put करना होगा वो आपको समझ में आ गया होगा कि हम x plus Y को पुट करेंगे, ठीक। तो एग्जाम्पल फाइव का वीडियो अच्छी तरह से देखकर समझेंगे, और ये दोनों प्रॉब्लम I think दोनों ही प्रॉब्लम आपके फाइव और सिक्स केस टू में बिलोंग करती हैं, ठीक है? तो केस टू जो आज बताया और केस वन का जो आज एग्ज़ाम्पल लगाया, केस वन तो हम लोगों ने कल ही डिस्कस कर लिया था, उसको लेते हुए आप लोग ये सारे के सारे सिक्स क्वेश्चंस सॉल्व करिए और फिर कल के लेक्चर में अब हमसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं अगर प्रॉब्लम आती है, नहीं तो फिर हम लोग नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे। Okay, thank you so much.